हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को Technical guru Hindustan में स्वागत है। मैं हूं Anzar khan. तो यहां पर हम पूरा डिटेल बताने वाले हैं कि भाई open camera का कैसे यूज़ करते हैं, उसे कैसे वीडियो को शूट करते हैं, जो कि आपको पूरा अच्छा क्वालिटी में वीडियो बने और उसका एडिटिंग अच्छा से करें, जो कि पब्लिक भाई आपका वीडियो देखे तो उस पर व्यूज आए, आपका चैनल ग्रो हो। तो पूरा जितना भी उसमें सेटिंग होता है पूरा डिटेल हम यहाँ पे समझाएंगे कि भाई उसको कैसे करना है। तो उससे पहले क्या है कि भाई आप अगर मेरे चैनल पे नए होंगे तो मेरे चैनल को सिंपली लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए सीधे चलते हैं, आपको कहाँ पे ले चलते हैं, मोबाइल के स्क्रीन पे।
मोबाइल के स्क्रीन पर लेकर के आ गए हैं और यहाँ पर बताने वाले हैं कि भाई open camera से जो वीडियो शूट करते हैं उसमें कैसे फुल उसका सेटिंग किया जाता है, जिससे आप उससे एक नेक्स्ट लेवल का वीडियो शूट कर सकते हैं। क्योंकि स्टार्टिंग में बहुत सारे यूट्यूबर जो होते हैं उनके पास कैमरा नहीं होता है। प्ले स्टोर में मिल जाएगा आपको, लेकिन ओनली वहाँ पे डाउनलोड करके आप उसको यूज करेंगे, उससे एक नेक्स्ट लेवल का वीडियो आपका शूट नहीं होगा। तो उसका पूरा जानकारी हम यहाँ पे बताने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करने वाले हैं क्या चीज़, open camera को। तो देखिए यहाँ पे हम इसमें क्लिक करने वाले हैं। तो देखिए हम यहाँ पे open camera को क्लिक कर लिए हैं। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन है, ऊपर में राइट कॉर्नर में देखिएगा ये सेटिंग है। सेटिंग में चले गए। सेटिंग में देखिए यहाँ पे फेस डिटेक्शन ऊपर में है आपका, देखिए यहाँ पे है, इसमें देखिए इसको आप चाहें तो इसको इनेबल भी कर सकते हैं, लेकिन हमारा ये क्या होना चाहिए, इनेबल होना चाहिए, क्योंकि आपका फेस डिटेक्ट करेगा, बहुत ही अच्छा क्वालिटी में वीडियो शूट होगा। उसके बाद देखिए सेकंड ऑप्शन है टाइमर। देखिए टाइमर यहाँ पे ऑफ किया हुआ है, आप इसको ऑफ ही रहने दें या आप अपने हिसाब से अगर आपको रखना है कि भाई तीन सेकेंड या वन सेकेंड या टू सेकेंड, आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो देखिए हम इसको फ़िलहाल में कैंसिल कर दिए। उसके बाद देखिए, उसके बाद आपका नीचे है repeat mode interval not delay. तो देखिए इसमें है आपका, इससे आप नॉट डिले में ही रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है इसमें आपको। उसके बाद देखिए जो भी ऑप्शन है इधर छेड़छाड़ नहीं करना है। मेन आपका मुद्दा है कि भाई वीडियो जो शूट करना है एक नेक्स्ट लेवल का हो। तो चलिए हम आते हैं सीधा वीडियो सेटिंग में। तो देखिए यहाँ पे वीडियो सेटिंग में आ गए हैं और इसी में मेन इंपॉर्टेंट है आपका सेटिंग करना। तो देखिए यहाँ पे वीडियो रेजोल्यूशन, तो देखिए यहाँ पे आपका मोबाइल के हिसाब से अपना सेट कर लीजिएगा। देखिए हम फुल एच डी में 1920 इंटू थाउजेंड एट्टी में रखे हुए हैं। तो यहाँ पे आप अगर आपका मोबाइल अच्छा है क्वालिटी एच डी में आप रख सकते हैं, नहीं तो आप सेकेंड में भी रख सकते हैं। यहाँ पे जो है आप रख सकते हैं। उसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है मैक्सिमम ड्यूरेशन ऑफ वीडियो। इसमें देखिएगा आपका अनलिमिटेड है या थ्री सेकेंड फाइव सेकेंड, इसमें ड्यूरेशन का बात करेगा। तो इसमें आपको कुछ नहीं सेटिंग करना है, या वन आवर, इसमें एकदम जो भी है अनलिमिटेड रखिए, क्योंकि आपको पता नहीं है कि भाई आप एक यूट्यूब पे काम कर रहे हैं तो बहुत लॉन्ग वीडियो भी शूट कर सकते हैं, तो इसीलिए इसमें कुछ छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो उसके बाद देखिएगा restart video after maximum duration, देखिए इसमें है, तो इसमें भी आपको कुछ नहीं करना है, डोंट रीस्टार्ट पे छोड़ दीजिए। उसके बाद आपको आ जाना है maximum file size of video, देखिए इसमें हम आ गए हैं।
तो इसमें देखिए एक बोल रहा है कि आप मैक्सिमम फाइल मतलब नाइन जी बी तक कर सकते हैं, फाइव जी बी तक कर सकते हैं। इसमें भी आप डिवाइस डिफ़ॉल्ट मतलब आपका डिवाइस में जितना स्टोरेज रहेगा उतना आपका इसमें क्या हो जाएगा, सूट हो जाएगा। तो डिवाइस डिफ़ॉल्ट में ही आप इसमें रहने दीजिए। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे आ जाना है। उसके बाद देखिए restart on maximum file size, तो इसमें देखिए यहाँ पे ये है इनेबल है, ये देखिए यहाँ पे इनेबल है, डिसेबल नहीं करना है आपको, इनेबल रखिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आता है और रिकॉर्ड ऑडियो, तो रिकॉर्ड ऑडियो में देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ये है जो आपका, इसमें भी आपको हमेशा क्या रखना है, इनेबल रखना है। इसके बाद देखिए ऑडियो सोर्स है, देखिए यहाँ पे इसमें देखिए आपको देखना है, देखिए ऑडियो सोर्स है जैसे एक्सटर्नल माइक, तो देखिए हम यहाँ पे इसको सेट रखते हैं। इसमें देखिए ऑडियो सोर्स में यहाँ पे एक्सटर्नल में हम रखेंगे, क्योंकि भाई हम बोया का माइक यूज़ करते हैं। आप अगर किसी हेडफोन से भी आप शूट करते हैं या एयरफोन से, तो आप इसमें सेलेक्ट कीजिएगा, तभी आपका ये वीडियो रिकॉर्ड होगा। उसके बाद देखिए इसमें बहुत सारा ऑप्शन है, आप अपने हिसाब से इसमें रखना है कि आप किससे शूट कर रहे हैं। भाई आप लोग को बेस्ट क्वालिटी साउंड अगर चाहिए वीडियो में तो भाई आप माइक यूज़ करें, हम ये आपको सलाह देंगे, क्योंकि एक नेक्स्ट लेवल का वॉइस क्वालिटी भी आप शूट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए आना है नीचे ऑडियो चैनल, तो देखिए इसमें क्लिक कीजिएगा तो इसमें डिफ़ॉल्ट ही रहने दीजिए। उसके बाद आना है आपको देखिए lock screen when when recording video, तो इसमें आपका देखिए लॉक स्क्रीन मतलब रिकॉर्डिंग वीडियो के बाद लॉक स्क्रीन हो जाए, ये आपका डिसेबल होना ही चाहिए, छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। फिर देखिए वीडियो सबटाइटल, इसमें क्लिक कीजिएगा तो इसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं है, जहाँ पे है छोड़ दीजिए। उसके बाद देखिएगा वीडियो बिट रेट, अगर भाई अगर किसी को लग रहा है कि भाई हमारा वीडियो का क्वालिटी और अच्छा बढ़ाना है तो इसमें देखिए यहाँ पे बिट रेट दिया हुआ है, आप जैसे शूट कर रहे हैं तो देखिए यहाँ पे नीचे जो है आपका फुल में आप इसको रखिए तो ज़्यादा बेस्ट क्वालिटी का वीडियो शूट होगा। उसके बाद देखिए, उसके बाद आता है देखिए four four K U H D video only work only, मतलब का आपका ये वर्क करेगा जब यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है जब आपके मोबाइल में इनेबल हो thirty eight forty into twenty one sixty resolution. तो ये फ़िलहाल हमारे मोबाइल में नहीं है, लेकिन हमारे में इनेबल किया हुआ है, तभी आपका वर्क करेगा। अगर आपका हाई क्वालिटी का मोबाइल है तो आप इसमें यूज़ ये भी कर सकते हैं हाई क्वालिटी में। उसके बाद देखिए है क्रिटिकल बैटरी चेक, ये अगर इनेबल रखिएगा तो आपका जब वीडियो शूट कीजिएगा तो आपका बैटरी का भी ऑप्शन दिखाएगा स्क्रीन पे। उसके बाद देखिए फ्लैश वाइल रिकॉर्डिंग वीडियो, मतलब ये अगर इसको हम चालू कर देंगे, इनेबल कर देंगे तो भाई फ्लैश जलना स्टार्ट कर लेगा, लेकिन हमारा ये ऑफ रहता है। बैक आ जाते हैं। उसके बाद देखिए हम इसको जैसे ही देखिए यहाँ पे ये हम इसको ओपन किए हुए हैं, देखिए मेरा कंप्यूटर है तो इसमें हम आपको दिखा रहे हैं। तो देखिए उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सिंपल इसको देखिएगा तो ये मेरा वो है, ये देखिए डिटेक्ट करेगा। जैसे वीडियो में इसको हम देखिए यहाँ पे वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं तो इसमें देखिए इसको एकदम डिटेक्ट करेगा। ये जैसे यहाँ पे हम इसको क्लिक कर रहे हैं तो देखिए इसको अच्छा दिखा रहा है। इसके बाद आप इसको लॉक भी कर सकते हैं। जब आप देखते होंगे कि आप जब लाइट लगा करके वीडियो शूट करते होंगे, आप एक अच्छा स्टूडियो बना करके, तो उसमें लाइट कम ज़्यादा होते रहता है। तो अगर यहाँ पे ये लॉक कर लीजिएगा, अगर आपका फेस डिटेक्ट कर ले और लॉक कर लीजिएगा तो एक एक अच्छा क्वालिटी में वीडियो बनेगा, लाइटिंग एकदम फिक्स रहेगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए ऑप्शन है, इससे आप लाइट भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो हमारा तो भाई मैक्सिमम जो भी है ज़ीरो उतना ही पे रखते हैं, क्योंकि मेरे पास लाइटिंग का अच्छा साधन है, मैं लाइट बहुत अच्छा से लगाया हुआ हूँ। उसके बाद सेटिंग का ऑप्शन है, वही जो वहाँ पे हम आपको सिखाए हैं। तो यहाँ पे और देखिए यहाँ पे इसमें थ्री डॉट पे आप क्लिक कीजिएगा तो उसके बाद वही है, रेजोल्यूशन आपको दिखा देगा, स्पीड दिखा देगा, आप टाइमर जो भी है यहाँ पे भी आप सेट कर सकते हैं। इसका पूरा जानकारी हम बता दिए हैं। तो भाई लोग कैसा लगा इन्फॉर्मेशन? अगर इन्फॉर्मेशन सही लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि मैं जब भी इस तरह का वीडियो बनाऊं तो उसका नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। तो आज के लिए यहीं तक, थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, सत श्री अकाल।